सेलमपुर बजार के दुकान दार नालियों के खुदने के बाद बहुत परेशान है गंदगी के कारण आप देख सेते हैं ये सबी चोड़े PWD और MCD के अंतरकत आने वाले नाली नालिया हैं जो पूरी तरह खोद दे गए हैं और सारा मलबा रोड पर फेग रखा है और इतनी चोड़ाई इतनी है कि जो व्यक्ति है कि जिसको दुकान खोलनी होती है तो वो दुकान खोली नहीं सकता मजबूरी में उन्होंने टरंप रेली बल्लियों से उसे लगा रखिये जिससे भी हाथसा होने से बचा है या कि दुकान दार कहते हैं कि कुछ लोग तो यहां नालियों में ही गिर गएते और पांच दिन हो चुके हैं अभी तक MCD के तरफ से कोई भी कथी इसमें जो कारवाई है वो नहीं की गई है और नहीं PWD के क्योंकि जो आप नाला देख रहे हैं यह MCD के तरफ से और दूसरी तरफ जो PWD का नाला है उसमें मिक्स हो रहा है दोनों के तरफ से खुदाई चल ली है और सारा पानी बाहर आ रहा है दुकान दार अपनी दुकान खोनने के लिए भी मजबूर है क्योंकि उनका खर्चा भ कि महम्मद अमजद क्या दिक्केदारी कि जिन दो खुदा हुए है यह आज 5 अधिन है इसे खुदेवे नाले को और यहां पर बहुत दिक्कत आरे इस नाली की वहें से काम के तो घराब हो गया प्लूल काम सभी का गराब हो रहे हैं सारे मार्केट वाले पर रहाने इस और आपने अनुवालों को भी रास्ता दिक्कत हो रही है क्योंकि मार्केट की गली भी तूट गई है और वह पुल्या भी तोड़ दी गई है इसकी वेसे दिक्कत आ रही है सारी और यह दुकंदारों को तो ही परिशानी इस पर दुकंदारी को लेंटल भी और जो भी आगे ज भी दुकानों सामना बड़ी मट्टी घराव एरी है है रामकिशन तो थिसे नाना बढ़ रहा है तो किस दिक्कत आरे स्लाने से अदब घ्राक नहीं है तो इसकी अपने कंप्रांट विदायक ही तो अमने पता ही नहीं विदायक रहता कहा है है तो कितन दिन ओगश्क्यों द झाल झाल